जय हिंद दोस्तों, आज का ये पूरा प्लान वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बनाया गया है। इस प्लाट की जो चौड़ाई है वो 30 फीट है, पीछे से भी इसकी चौड़ाई 30 फीट है और आगे से भी 30 फीट इसकी चौड़ाई है। 40 फीट इसकी लंबाई है दोनों तरफ से। तो 30 बाई 40 का ये टोटल प्लाट हो गया है आपका। पूरे प्लान को दोस्तों ध्यानपूर्वक सुनिएगा। पूरे प्लान को वास्तु के अनुसार बनाया गया है। प्लान को आप लास्ट तक देखें ताकि आपको पूरे नक्शे सहित वास्तुशास्त्र घर का पता चल सके। आज का ये प्लान पूर्वमुखी घर के लिए यानी कि ईस्ट फेसिंग घर के लिए है। अगर आपको ईस्ट फेसिंग घर बनाना है, पूर्वमुखी घर बनाना है, तो आपको प्लान को ध्यान से समझना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको प्लान की दिशाएं बता देता हूँ। जिस तरफ हमारे घर का गेट खुलता है उसके सामने जो दिशा होती है वो हमारे घर की दिशा है। तो इस घर का गेट पूर्व की तरफ खुल रहा है तो ये पूर्वमुखी मकान है। आगे से इसके मेन रोड निकल रही है। तीनों साइड में इसके पड़ोसियों के मकान हैं। इधर भी पड़ोसी का मकान है, पीछे भी पड़ोसी के मकान है और साइड में भी पड़ोसियों के मकान है। ओके, अब देखिए पूर्वमुखी मकान है तो मेन जो गेट लगेगा आपका लोहे का वो यहाँ से यहाँ तक इसका मेन गेट लगाना है। हम रोड से घर के अंदर एंटर करेंगे इस गेट से। तो ये आप जो इतनी लंबाई और चौड़ाई में जगह देख रहे हैं ये हमारा पार्किंग एरिया हो गया है। यानी यहाँ पर आप अपनी four wheeler, two wheeler, scooty या जो भी आपके पास वाहन है वो आप यहाँ पर खड़ा कर सकते हैं। ये आपका पार्किंग एरिया है। अगर आप पार्किंग एरिया घर में नहीं रखना चाहते हैं तो आप इसके आधे हिस्से में आप बरामदा बना सकते हैं और इस साइड में आप गार्डन बना सकते हैं। तो ये भी मैं आपको प्लान में ऑप्शन बता रहा हूँ। अब देखिए आगे चलते हैं। ये जो कॉर्नर होता है ये यहाँ पर देखिए पूर्व दिशा है और ये उत्तर दिशा है। चारों तरफ दिशाओं को मैंने लिखकर आपको समझा रखा है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ताकि आप प्लान को अच्छे से समझ सकें। ये उत्तर यानी कि नॉर्थ दिशा है, ये पूर्व है सामने यानी कि ईस्ट दिशा है, पीछे की तरफ इसके पश्चिम दिशा यानी कि वेस्ट है, इस साइड में इसके दक्षिण दिशा यानी साउथ है। तो पूर्व और उत्तर का जो ये कॉर्नर है ये आपका ईशान कॉर्नर हो गया। तो घर के अंदर जो पानी का भूमिगत हम कुंड बनाएंगे वो आपको यहाँ बनाना है, जो आपको ये निशान दिखाई दे रहा है। यहाँ आप पानी का भूमिगत कुंड बनाएंगे तो ईशान कोण ऑटोमेटिक पूरे घर से आपके नीचा हो जाएगा, जो आपके धन के लिए और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उत्तम होगा। अगर आपको उत्तम स्वास्थ्य चाहिए और काफ़ी धन चाहिए तो आपको घर वास्तु के अकॉर्डिंग ही बनाना चाहिए। अब दोस्तों इस गेट के ठीक सामने हमने घर की जो मेन चौखट है वो रखी है। लकड़ी की जो चौखट है वो यहाँ से यहाँ तक आपकी लगेगी। ओके, तो इससे हम घर के अंदर एंटर करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ। घर का ये सामने का जो आप फ्रंट पार्किंग ओपन एरिया देख रहे हैं, ऐसा ही ओपन एरिया हमने साइड में उत्तर दिशा की तरफ छोड़ा है। उत्तर दिशा में ओपन एरिया छोड़ने का मतलब ये है ताकि आपके घर की जो खिड़की दरवाजे हैं वो अच्छे से खुल सकें, ताकि आपके घर का पूरा वेंटिलेशन अच्छे से हो सके। पूरे प्लान को अच्छे से वेंटिलेशन और वास्तु के अकॉर्डिंग बनाना ही सबसे उत्तम प्लान बनाना होता है। अगर आप भी ऐसा प्लान बनाना चाहें तो हमसे आप हमारे नंबरों पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं ताकि आप हमसे संपर्क कर सकें। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब दोस्तों आगे हम बात करते हैं, हम घर की जो मेन जो यहाँ पर आपकी लकड़ी की चौखट लगेगी उससे हम जैसे एंटर करते हैं तो ये इतनी लंबाई और इतनी चौड़ाई में आप जो ये खाली जगह देख रहे हैं, ये हमारे घर का आंगन हो गया, जिसको हम लिविंग एरिया या हॉल भी बोलते हैं। ये ब्रह्म स्थान होता है जो आंगन का होता है, ये हमेशा साफ सुथरा और अच्छे से आप रखें। आंगन के इस कॉर्नर में देखिए ये ईशान कोण है आंगन का और अपने घर का। तो यहाँ पर आप जो ये स्वास्तिक का निशान देख रहे हैं, ये मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पर लगाया है ताकि आप समझ सकें अच्छे से। यहाँ पर आपको पूजा घर बनाना है। यहाँ पर आपका पूजा घर बनेगा। घर में पूजा घर होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो आप यहाँ पर मार्बल या लकड़ी के आजकल बने बनाए बहुत ही सुंदर पूजा घर आते हैं, वो आप यहाँ पर स्थापित ज़रूर करें। तो ये आपके घर का पूरा वास्तु ऑटोमेटिक बहुत अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर पूजा घर हो गया। पूजा घर के पास की दीवार ठीक में यहाँ पर एक खिड़की दी गई है, जो इस बाहर की जो आपकी गैलरी है इसमें ओपन होगी। एक खिड़की जो हॉल की है वो पार्किंग एरिया में ओपन होगी, इस दीवार में लगेगी। तो पूरे हॉल में दो खिड़कियां हो गई हैं ताकि पूरे हॉल में अच्छे से वेंटिलेशन हो सके और अच्छी रोशनी आ सके। हॉल से देखिए एक गेट हमने इस साइड में उत्तर दिशा में और दिया है, आप देख सकते हैं ये गेट दिया गया है ताकि आप इधर के पूरे एरिया को भी कवर कर सकें आराम से। और एक उत्तर में गेट हो गया और एक पूर्व में, जो बहुत ही शुभ होता है और आपका घर का जो लुक होगा वो भी बहुत अच्छा आएगा। अब देखिए आंगन है ना, आंगन से आप इधर एंटर करते हैं तो ये अग्निकोण है, जो पूर्व और दक्षिण का कॉर्नर होता है वो अग्निकोण होता है। तो इस कॉर्नर में आपको अपना किचन बनाना है, रसोई घर बनाना है। तो यहाँ पर आपका रसोई घर बनेगा। रसोई घर की इस दीवार में आपको एक खिड़की बाहर की तरफ खोलनी है, एक खिड़की आप आगे मेन रोड पर ओपन कीजिए, जिससे आपके रसोई घर का वेंटिलेशन अच्छे से हो जाएगा। अगर आप चिमनी भी रसोई घर में नहीं बना पा रहे हैं तो भी आपका पूरा वेंटिलेशन अच्छे से हो जाएगा। कम खर्चे में आपका बहुत सुंदर और प्यारा घर बन जाएगा। तो ये आपका रसोई का हो गया। गैस चूल्हा आपका पूर्व दिशा की तरफ लगेगा। ओके, अब आप रसोई से बाहर आइए तो एकदम रसोई के ठीक पास में हमने स्टोर रूम दिया है। ये आपके स्टोर रूम का जो स्पेस है वो होगा। ये स्टोर रूम का गेट है, एक खिड़की आपके इस दीवार में आंगन की तरफ खुल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप अपना कोई भी घर का एक्स्ट्रा सामान स्टोर रूम में रख सकते हैं। काफ़ी स्पेसफुल स्टोर रूम रहेगा आपका।
अब देखिए स्टोर रूम से हम आगे चलते हैं तो यहाँ पर एक आप जो स्पेस देख रहे हैं, ये हमने एक लेट बाथ का स्पेस रखा है। ये आपका कॉमन लेट बाथ होगा। लेट बाथ के ठीक पीछे की तरफ आप देखिए जो आप खाली स्पेस देख रहे हैं, ये आपके वेंटिलेशन के लिए हमने स्पेस रखा है। इस जो स्पेस का होगा, इसका जो वेंटिलेशन होगा स्पेस में, तो ये क्या होगा, आपके स्टोर रूम में भी इसका एक वेंटिलेशन विंडो होगा, एक आपके लेट बाथ में भी होगा और छत के ऊपर इसकी जाली लग जाएगी, जिससे क्या होगा, इन दोनों का वेंटिलेशन होगा। आपका जो लेट बाथ की नेगेटिव एनर्जी होती है वो आपके घर के अंदर नहीं आनी चाहिए, जिसके लिए ओपन स्पेस और वेंटिलेशन बहुत ही वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग ज़रूरी होता है। अब देखिए लेट बाथ से आप बाहर निकल के सीधे सामने एंटर करते हैं तो यहाँ पर हमने सीढ़ियाँ दी है। ये सीढ़ियाँ आपकी देखिए पश्चिम दिशा में ऐसे जा रही है, ये छत के ऊपर ऐसे सीढ़ियाँ जाएगी और छत पर जाके उत्तर की तरफ घूमकर ये वापस पूर्व की तरफ खुल रही है। तो पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग ये सीढ़ियाँ होगी। सीढ़ियों के नीचे का पूरा हॉल आपके खाली रहेगा, ओपन रहेगा, तो बहुत सुंदर आपकी ये सीढ़ियाँ भी नीचे से लगेगी और आंगन से टच होगी आपके। ओके, अब देखिए सीढ़ियों से जैसे आप इधर एंटर करते हैं तो ये बड़ा मास्टर बेडरूम दिया गया है। ओके, ये आपका बेडरूम दिया गया है। ये नैऋत्य कोण में बेडरूम बनाया गया है। घर के बड़े बुजुर्गों को इसी घर इसी कॉर्नर में रहना चाहिए वास्तु के अनुसार। इस बेडरूम का जो वेंटिलेशन विंडो है वो भी आपके इस ओपन स्पेस में ओपन हो जाएगा। तो देखिए एक छोटा सा ओपन स्पेस आपने दिया है, उसके अंदर आपके जो स्टोर रूम है और रूम दोनों का वेंटिलेशन हो रहा है, लेट बाथ का वेंटिलेशन हो रहा है, तो ये आपके काफ़ी बेनिफिट का आपका ये स्पेस हो गया है। ओके, अब देखिए इस रूम से ठीक आप सामने एंटर करते हैं तो यहाँ पर आप जो ये स्पेसफुली जगह देख रहे हैं, ये आपका रूम हो गया है। काफ़ी स्पेसफुल रूम है, बड़ा रूम है, अटैच लेट बाथ दिया गया है। रूम की जो एक विंडो है वो आपके इधर आपके गैलरी के अंदर ओपन हो जाएगी। अगर आप चाहिए, आपको अगर चाहिए तो एक विंडो आप आंगन में भी ओपन कर सकते हैं, क्योंकि आपके आंगन में भी काफ़ी स्पेसफुल जगह है। तो आपका ये रूम कंप्लीट हो गया, अटैच इसमें लेटरिन बाथरूम दिया गया है। अब आप सोच रहे होंगे ये कॉर्नर में क्या है, ये भी दोस्तों हमने एक लेट बाथ दिया है। इस लेट बाथ का हमने टच सीधा इस गैलरी के अंदर रखा है। ये इस गैलरी के अंदर इसका गेट होगा, ताकि अगर कोई ऐस आपके कोई गेस्ट ऐसा हो जो आपके घर में एंटर, जैसे इंटरफेयर आपके घर में नहीं होगा, डायरेक्ट आप बाहर से बाहर अगर किसी को वॉशरूम यूज करना हो तो वो कर सकता है, उसके अकॉर्डिंग ये दिया गया है। ओके, तो टोटल आज इस प्लान में आपको मैंने अच्छे से पूरा PurvMukhi_Ghar_ka_वास्तुशास्त्र समझा दिया है। आई होप आपको बहुत अच्छा प्लान लगा होगा। प्लान अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने मित्रों में और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। तो फ्रेंड्स, हमारे इस चैनल में मोस्टली सारे वीडियोज हम वास्तु के अकॉर्डिंग अपलोड करते हैं। अगर आप ऐसे वीडियोज और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाले नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो आज का ये पूरा प्लान आपने अच्छे से समझ लिया होगा, आई होप. इसके अंदर हमने आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझाई है और दिशाओं को आप अच्छे से इधर से समझ सकते हैं। दिशाएं मैंने अच्छे से लिख रखी है चारों तरफ, तो आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। फिर भी अगर कोई आपको कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट करके कोई भी आपका क्वेश्चन हो वो पूछ सकते हैं। अगर आप ऐसा प्लान बनवाना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, हम आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। थैंक यू, जय हिंद।